हेलो फ्रेंड्स, हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो कि मैंने पहले ही अपने यूट्यूब चैनल ओनली जीपीबी पर अपलोड कर रखा है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मेरा यूट्यूब चैनल ओनली जीपीबी है। तो अभी हम लोग होम पेज पे हैं। अभी इसको हम स्क्रॉल करेंगे, वीडियो पे आ गए, live, playlist and then community. Community section में आप देख सकते हैं बहुत सारे क्वेश्चन जो है पड़े हुए हैं। जैसे कुछ क्वेश्चन को हम लोगों ने डिस्कस किया था, तो जैसा कि ये क्वेश्चन ले लेते हैं हम लोग, the process of crossing over take place during. तो जैसा कि आपको पता है जो क्रॉसिंग ओवर है वो पेचिटिन स्टेज में होती है, तो इसका ऑप्शन सी जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। लेप्टोटिन में हमने बताया था आपको क्या होता है, जो क्रोमोसोम होते हैं वो थ्रेड लाइक होते हैं, ठीक है ना। जाइगोटीन में होमोलॉगस क्रोमोसोम पेयर कर लेते हैं, पेचिटिन में क्रॉसिंग ओवर होता है, डिप्लोटीन में जो कैजमेटा होते हैं उनका टर्मिनाइजेशन होना स्टार्ट हो जाता है, डायकाइनेसिस में जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस है वो डिसअपियर हो जाती है, ठीक है। क्रोमोसोम कंडेंस होना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the crossing over take place in. तो मैंने जैसा बताया था आप लोगों को, तो क्रॉसिंग ओवर है वो टेट्राड स्टेज में होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the process of crossing over take place between. जैसा कि मैंने बताया था कि जो क्रॉसिंग ओवर है वो होमोलॉगस क्रोमोसोम के नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स में होता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the process of synapsis take place. तो जो सिनेप्सिस है होमोलॉगस क्रोमोसोम की जो पेयरिंग है वो जैसा कि मैंने आपको बताया था जाइगोटिन में होता है, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स फॉर्म ड्यूरिंग। तो सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स जैसा कि मैंने आपको बताया था जाइगोटिन स्टेज में बनता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Nucleolus and nuclear membrane absent in. जैसा कि मैंने आपको बताया है जो मेटाफेज है और जो एनाफेज है इसमें न्यूक्लियोलस और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट रहती है, ठीक है। तो ऑप्शन ई जो है इसका बोथ बी एंड सी जो दिया हुआ है ये करेक्ट हो जाएगा। Option E is the right answer. जबकि हम लोग प्रोफेज में देखे थे कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस जो है प्रेजेंट होती है, टीलोफेज में फिर से रीऑर्गेनाइज हो जाती है, तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ई हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बाइवेलेंट अपीयर्स ड्यूरिंग। तो बाइवेलेंट का फॉर्मेशन जाइगोटिन में बनना स्टार्ट हो जाता है, लेकिन जो अपीयर्स होते हैं वो पेचिटिन में होते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। फादर ऑफ जेनेटिक्स कौन है? ग्रेगर जॉन मेंडल, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अलग-अलग स्पेलिंग दे रखी है ग्रेगर जॉन मेंडल की, तो इसमें से जो ऑप्शन सी है ग्रेगर जॉन मेंडल ये राइट हो जाएगा, ठीक है। अभी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है scientific name of fruit fly. तो फ्रूट फ्लाई का साइंटिफिक नेम ये पूछ रहा है, तो फ्रूट फ्लाई का साइंटिफिक नेम होता है ड्रोसोफिला मिलानोगास्टर, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि मस्का डोमेस्टिका है ये हाउस फ्लाई का साइंटिफिक नेम है, ठीक है।
ओइनोथेरा लैमार्कियाना ये फ्लावरिंग प्लांट्स का जो है साइंटिफिक नेम है, जिसको हम इवनिंग प्राइमरोज भी बोलते हैं। इवनिंग प्राइमरोज में क्या होता है, इवनिंग में फ्लावर खुलते हैं, इसीलिए हम इसको बोलते हैं इवनिंग प्राइमरोज, ठीक है। इस पे ह्यूगो डी वरीज ने काम किया था और म्यूटेशन टर्म दिया था, ठीक है। एपिस मेलिफेरा ये हनी बी की स्पीसीज है, इसको हनी के लिए हम लोग क्या करते हैं, पालते हैं, ठीक है। एपिस डॉर्सेटा जो है ये भी हनी बी की ही स्पीसीज है, लेकिन ये डेंजरस होती है। तो इस तरीके से एपिस मेलिफेरा और एपिस डॉर्सेटा ये हनी बी की स्पीसीज हो गई। ओइनोथेरा लैमार्कियाना ये फ्लावरिंग प्लांट्स है। मस्का डोमेस्टिका ये हाउस फ्लाई है, जबकि फ्रूट फ्लाई का साइंटिफिक नेम ड्रोसोफिला मिलानोगैस्टर है, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है मॉलिक्यूलर सीसर इज, तो रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज जो है ये मॉलिक्यूलर सीसर के रूप में यूज किए जाते हैं, क्योंकि इनसे हम डीएनए के स्ट्रैंड्स को कट कर सकते हैं, ठीक है। डीएनए स्ट्रैंड को हम एक स्पेसिफिक जो है रीजन पे कट कर सकते हैं, जिससे डिजायरेबल डीएनए फ्रेगमेंट्स को यहाँ पे ऐड किया जा सकता है, ठीक है। फॉरेन डीएनए को हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। लाइगेज जो होता है ये मॉलिक्यूलर ग्लू कहलाता है, क्योंकि इससे जो है हम दो डीएनए फ्रेगमेंट्स को आपस में जोड़ सकते हैं, ठीक है। लाइपेज जो है ये लिपिड्स को ब्रेक करता है, जबकि प्रोटीएज जो है ये प्रोटीन को ब्रेक करता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the full form of RFLP. तो RFLP restriction fragment length polymorphism, तो ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा। तो जो आरएफएलपी है ये बॉटस्टीन के द्वारा जो है डिस्कवर किया गया था। ये कोडोमिनेंट डीएनए मार्कर है। हम लोग डीएनए मार्कर को डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आरएफएलपी इज, तो आरएफएलपी जो है एक कोडोमिनेंट मार्कर है, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक। अच्छा, डोमिनेंट मार्कर कौन सा होता है? आरएपीडी, ठीक है, रैंडम एम्पलीफाइड पॉलीमॉर्फिक डीएनए, ठीक है। एएफएलपी जो है ये डोमिनेंट एंड कोडोमिनेंट दोनों होता है, ठीक है, एम्पलीफाइड फ्रेगमेंट लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ribosomal subunits associate with each other, तो ऑप्शन ए जो मैग्नीशियम आयन है ये सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the total number of gametes in case of trihybrid will be, तो गैमीट्स का फार्मूला क्या होता है, टू की पावर एन। यहाँ पे एन जो है ये नंबर ऑफ हेटेरोजाइगस लोकस है, तो यहाँ पे ट्राई हाइब्रिड में थ्री हो जाएंगे लोकस, तो टू की पावर थ्री इक्वल टू कितना हो जाएगा, एट, तो यहाँ पे ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, ठीक है। तो option D is the right answer. Next question पे चलते हैं। एंडोस्पर्म इज, तो एंडोस्पर्म जो होता है वो थ्री एन होता है, ठीक है। जैसा कि ये पोलर न्यूक्लियाई के फ्यूजन से बनता है, और आपको पता है पोलर न्यूक्लियाई जो है टू एन पहले से होता है, ये पोलर न्यूक्लियाई है, इसका जब फ्यूजन होता है मेल गैमेट से तो ये थ्री एन हो जाता है, ठीक है, दो न्यूक्लियस ये और एक मेल गैमेट, तो इस तरीके से ये थ्री एन होता है, ठीक है, एंडोस्पर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है superiority of F one over both its parents is called. जब हम केवल पॉजिटिव डायरेक्शन की बात करते हैं तो हम हाइब्रिड विगर कहते हैं, ठीक है। इसमें अगर सुपियोरिटी और इन्फीरियोरिटी होता तो वो फिर हो जाता हेट्रोसिस, ठीक है। यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। अभी देखिए उस तरीके का क्वेश्चन आ गया, सुपियोरिटी और inferiority of F one over both its parents is called. तो यहाँ पे जो होगा देखिए हेट्रोसिस हो जाएगा, क्योंकि हेट्रोसिस में क्या होता है, सुपियोरिटी भी हो सकती है और इन्फीरियोरिटी भी हो सकती है, ठीक है। तो option A is the right answer. अभी the progeny of single homozygous self pollinated crop is called. तो जो सिंगल होमोजाइगस सेल्फ पोलिनेटेड क्रॉप की प्रोजनी जो होगी वो क्या होगी, प्योर लाइन, जैसे मैंने आपको बता रखा है, ठीक है। जबकि इनब्रेड क्या होता है, जब हम क्रॉस पोलिनेटेड क्रॉप में कंटिन्यू सेल्फिंग करते हैं उससे जो प्रोजनी हमको मिलती है, होमोजाइगस लाइन मिलती है, उसको हम क्या बोलते हैं, इनब्रेड, ठीक है। क्लोन क्या होता है, group of individuals that obtained through asexual reproduction, ठीक है। जब हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन या Plant tissue culture से प्रोजनी ऑब्टेन करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, क्लोन, ठीक है। हाइब्रिड क्या होता है, F one generation obtained through mating between genetically different parents, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन बी है वो राइट हो जाएगा, प्योर लाइन, ठीक है। Progeny of single homozygous self pollinated crop, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है what will be the chromosome number in endosperm of wheat Triticum aestivum. Triticum aestivum में जानते हैं two N equal to forty two होता है, ठीक है। एन इक्वल टू कितना होता है, ट्वेंटी वन। जैसा कि मैंने आपको बताया एंडोस्पर्म क्या होता है, थ्री एन, तो three into N twenty one equal to कितना हो जाएगा, सिक्सटी थ्री। इसका option C is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ट्रिटिकम मोनोकोकम, ट्रिटिकम मोनोकोकम जो है ये डिप्लॉयड वीट है, तो इसमें जो क्रोमोसोम होते हैं वो फोर्टीन होते हैं, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि ट्रिटिकम ड्यूरम में ट्वेंटी एट, ट्रिटिकम डाइकोकम में ट्वेंटी एट, ठीक है, ट्रिटिकम एस्टिवम में फोर्टी टू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Operon concept was given by, तो ओपेरान कॉन्सेप्ट जो है जैकब एंड मुनोट के द्वारा दिया गया था। बेटसन एंड पुन्नेट ने लिंकेज को डिस्कवर किया था, ठीक है। बेटसन ने जेनेटिक्स टर्म भी दिया था, ठीक है। बेटसन एंड पुन्नेट दोनों ने मिल करके जर्नल ऑफ जेनेटिक्स को स्टार्ट किया था। वाटसन एंड क्रिक ने double helical structure of DNA दिया था। शटन एंड बोवेरी ने क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस को दिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हम एक पिंक फ्लावर कलर प्लांट्स को, कैपिटल और स्मॉल are को, एक वाइट फ्लावर कलर वाले प्लांट से क्रॉस करा रहे हैं, ठीक है।
मतलब कि हम लोग एक तरीके से टेस्ट क्रॉस कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये पूछ रहा है कि फिनोटिपिक रेशियो क्या होगा प्रोजेनीज का। तो यहाँ पे जैसा कि आपको पता है capital R small R gamete बनेगा, यहाँ पे स्मॉल आर गैमेट बनेगा, ठीक है। ये इससे फ्यूज करेगा तो क्या बनेगा, कैपिटल आर स्मॉल आर और स्मॉल आर स्मॉल आर। तो ये कैसा हो जाएगा पिंक, और ये कैसा हो जाएगा वाइट, ठीक है। तो वन रेशियो वन का रेशियो जो है हमको मिलेगा, फिफ्टी परसेंट पिंक हो जाएगा और फिफ्टी परसेंट वाइट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे जो टेस्ट क्रॉस रेशियो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वन रेशियो वन। जबकि अगर एफ टू की अगर ये बात करते तो यहाँ पे वन क्या हो जाता, red, two pink and one क्या हो जाता, वाइट, ठीक है। तो one ratio two रेश टू रेशियो वन हो जाता, लेकिन यहाँ पे चूंकि टेस्ट क्रॉस रेशियो पूछ रहे हैं तो वन रेशियो वन होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the term epistasis was given by, तो एपिस्टेसिस टर्म जो है वो बेटसन के द्वारा दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। One gene with manifold effect is called, तो इसको हम बोलते हैं प्लियोट्रॉपिज्म। क्या बोलते हैं, प्लियोट्रॉपिज्म, जैसा कि मैं आपको पहले बता भी चुका हूँ, ठीक है। इसका एग्जाम्पल जो है वो सिकल सेल एनीमिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है jumping gene were first discovered by, तो जो जंपिंग जीन है ये बारबारा मैक्लिंटॉक के द्वारा डिस्कवर किया गया था, ठीक है। बारबारा मैक्लिंटॉक, ठीक है, इनके द्वारा डिस्कवर किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है superiority of F one over both its parents in terms of vegetative growth. तो वेजिटेटिव ग्रोथ के टर्म्स में अगर सुपीरियरिटी होती है एफ वन की तो उसको हम बोलते हैं लग्जरियंस। लग्जरियंस को हम स्यूडो हेट्रोसिस भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन जो डी है, बोथ बी एंड सी, ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने डिफरेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much for listening to me.